दोस्तो कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था दा प्रोपोजल ये एक प्ले है और इसे लिखा है एंटन चेकव ने तो आज की इस वीडियो में हम इसी प्ले के कोशन और आंसर को डिसकस करेंगे इस चैप्टर में तीन कैरेक्टर है लो मोव नाटालिया और चुबू को और दोस्तो एक्जाम में 100% इन तीनों में से एक का कैरेक्टर तो कोशन में देता ही है और हाँ जो आंसर मैं आपको देने जा रहा हूँ इसे मैंने गूगल या कहीं से भी कॉपी नहीं किया है ये मेर आपको एक बात बता दू यहां से लेकर यहां तक्यानी कि यह जो लाइन्स है ना यह आपको तीनों आंसर में लिखना है और आपको सिर्फ जो कैरेक्टर का नेम है वो चेंज करता है और जेंडर चेंज करना है तो चलिए अब पहले आंसर को पढ़ते है In the play The Proposal Lomov has played an important character to comprehend the play The entire theme of the play rotates round the activities of Lomov His presence is visible from the first frame to the last frame of the play Lomov ने इस play में बहुती important role निभाया है और यह जो पूरी play है ना यह Lomov के इड़ गिर्द घुमती है और Lomov इस play में starting से लेकर ending तक present रहता है Lomov is a land owner और इस play में जो Lomov है वो एक land owner है He wants to marry with Natalia but hesitates to express it He wants to lead a comfortable life after marriage यह सब दोस्तों easy easy lines है तो आपको easily समझ में आ रहा होगा He is adamant by nature Adamant मतलब दोस्तों जिद्दी यानि कि जो Lomov है ना उसका जो nature है वो जिद्दी है And does not compromise under any circumstances even with Natalia during dispute तो यहाँ पर हमें Lomov का जो जिद्दी पन है वो पता चलता है In this way it is crystal clear that Lomov is adamant by nature तो दोस्तों यह तो हो गया character Lomov का तो अब हम discuss करेंगे Natalia का character तो चलिए नजर डालते है तो यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरी lines बिल्कुल सेम रहेगा और यह जो name है यानि कि यहाँ पर Lomov था तो यहाँ पर अब हमने Natalia लिख दिया और यहाँ पर जो he's है वो her हो जाएगा Natalia is a love sick cat she wants to lead her life with comfort after marriage she is adamant but agrees to compromise under certain circumstances तो यहाँ हमें पता चला Natalia जो है वो भी जिद्धी है लेकिन वो कभी कभी compromise कर लेती है यह हमें play में देखने मिला था जब चुबुको ने Natalia को बताया कि Lomov यहाँ पर शादी का रिस्ता लेकर आया था तब यह Natalia compromise कर लेती है यह कहती है father आप जाएए और उसे यहाँ पर लेकर आये तो यहाँ पर हमें देखने मिला कि कभी कभी Natalia compromise कर लेती है और आगे के lines में यही लिखा है in the dispute at first she did not compromise with Lomov but finally agrees to compromise in this way it is absolute clear that Natalia is adamant by nature but at sometimes agrees to compromise तो अब हम चुबुको के character को discuss करेंगे तो पहले हम बिल्कुल same यानि की यहां से यहां तक पूरा copy करेंगे और चुबुको यहां पर लिखेंगे और जो हर्था Natalia में वो यहां पर his हो जाएगा चुबुको is a land owner and a sensible father of Natalia he wants that Natalia should lead a secured and comfortable life even after marriage he wants to release the burden of Natalia through marriage he loves and cares much for Natalia in this way it is crystal clear that चुबुको is a simple and sensible person तो यहां हमें पता चला चुबुको एक land owner है और वो अपनी बेटी को बहुत प्यार करता है और उसका बहुत खयाल रखता है और उसके सर में जो burden था ना Natalia की शादी का वो सोचता है कि मैं उसकी शादी करा दूँगा तो यह जो burden है ना यह उतर जाएगा तो दोस्तों यहीं पर मैं इस वीडियो को अब end करता हूँ मुझे उमीद है कि आपको इस वीडियो से बहुत help मिला होगा तो अब आपसे मुलकात होगी कल next वीडियो के साथ